उनके सिर पर जटाओं का मुकुट और गंगराजी शोभायमान थी कमल के समान बड़े-बड़े नेत्र थे उनका नील कंठ था और वे सुन्दर्ता के भंडार थे उनके मस्तक पर द्वितिया का चंद्रमा शोभित था कामदेव के शत्रु शिवजी वहां बैठे हुए ऐसे शोभित हो रहे थे मानो शांत्रस ही शरीर धारन किये बैठा हो अच्छा मौका जानकर शिवपत्नी माता पार्वती जी उनके पास गई अपनी प्यारी पत्नी जानकार शिवजी ने उनका बहुत आदर सतकार किया और अपनी बाई और बैठने के लिए आसन दिया पार्वती जी प्रसन्न होकर शिवजी के पास बैठ गई उन्हें पिछले जन्म की कथा स्मरण हो आई स्वामी के हृदय में अपने उपर पहले की अपेक्षा अधिक प्रेम समझकर पार्वती जी हंसकर प्रियवचन बोली याग्यवल के जी कहते हैं कि जो कथा सब लोगों का हिट करने वाली है उसे ही पार्वती जी पूछना चाती है पार्वती जी ने कहा है संसार के स्वामी है मेरे नाथ है त्रिपुरासुर का वद करने वाले आपकी महिमा तीनों लोकों में विख्यात है चर, अचर, नाग, मनुष्य और देवता सभी आपके चरण कमलों की सेवा करते हैं है प्रभु आप समर्थ, सरवग्य और कल्यान स्वरूप है सब कलाओं और गुणों के निधान है और योग, ज्यान तथा वैराध्य के भंडार है आपका नाम शर्णादतों के लिए कल्प रिक्ष है है सुख की राशी यदि आप मुझ पर प्रसन्न है और सचमुच मुझे अपनी दासी या अपनी सची दासी जानते हैं तो है प्रभु आप श्री रगुनात जी की नाना प्रकार की कथा कहकर मेरा अज्यान दूर कीजिए जिसका घर कल्प रिक्ष के नीचे हो वह भला दरिद्रता से उपन दोह को क्यों सहेगा हे शशिभूशन हे नात कृदय में ऐसा विचार कर मेरी बुद्धी के भारी भ्रम को दूर कीजिए हे प्रभु जो पर्मार्थतत्व ब्रहमा के ज्याता और वक्ता मुनी है वे श्री रामचंद्रजी को अनादी ब्रहमा कहते हैं और शेश, सरस्वती, वेद और पुरान सभी श्री रगुनात जी का गुल गाते हैं और है कामदेव के शत्रू आप भी दिनरात आदरपूर्वक रामराम जपा करते हैं ये राम वही अयोध्या के राजा के पुत्र है या अजन में निर्गुण और अगोचर कोई और राम है यदी में राजपुत्र है तो ब्रहमा कैसे? और यदी ब्रहमा है तो स्त्री के विरा में उनकी मतिबावली कैसे हो गई? इधर उनके ऐसे चरित्र देखकर और उधर उनकी महिमा सुनकर मेरी बुद्धी अत्यंत चक्रा रही है यदी इच्छारहित, व्यापक, समर्थ, ब्रहमा कोई और है तो है नाथ मुझे उसे समझा कर कहिए मुझे नादान समझकर मन में क्रोध न लाइए जिस तरह मेरा मोह दूर हो, वही कीजिए मैंने पिछले जन्म में वन में श्री रामचंदर जी की प्रभुता देखी थी परंतु अत्यंत भैभीत होने के कारण मैंने वहा बात आपको सुनाई नहीं तो भी मेरे मलिन मन को बोध न हुआ उसका फल भी मैंने अच्छी तरह पा लिया अब भी मेरे मन में कुछ संदे है आप क्रिपा कीजिए, मैं हाथ जोड़ कर विंती करती हूँ हे प्रभु आपने उस समय मुझे बहुत तरह से समझाया था फिर भी मेरा संदेह नहीं गया, हे नाथ यह सोचकर मुझ पर क्रोध न कीजिए मुझे अब पहले जैसा मोह नहीं है अब तो मेरे मन में रामकथा सुनने की रुची है हे शेशनाग को अलंकार रूप में धारन करने वाले देवताओं के नाथ आप श्री रामचंद्र जी के गुणों की पवित्र कथा कहिए मैं पृत्वी पर सिर्टेक कर आपके चरणों की वंदना करती हूँ और हाथ जोड कर विंती करती हूँ आप वेदों के सिध्धान को निचोड कर श्री रगुनात जी का निर्मल यश्वर्नन कीजिए यद्यपी स्त्री होने के कारण मैं उसे सुनने की अधिकारिनी नहीं हूँ तथा पी मैं मन, वचन और कर्म से आपकी दासी हूँ संत लोग जहां आर्थ अधिकारी पाते हैं वहां गूर तत्व भी उसे नहीं छिपाते हे देवताओं के स्वामी मैं बहुत ही आर्थभाव, दीनता से पूछती हूँ आप मुझ पर दया करके श्री रगुनात जी की कथा कहिए पहले तो वह कारण विचार कर बतलाईए जिससे निरगुन ब्रहमा सगुन रूप धारण करता है फिर हे प्रभु श्री रामचंद्रजी के अवतार जन्म की कथा कहिए तथा उनका उदार बाल चरित्र कहिए फिर जिस प्रकार उन्होंने श्री जानकीजी से विवा किया वह कथा कहिए और फिर यह बतलाईए कि उन्होंने जो राज्य छोड़ा सो किस दोश से हे नात फिर उन्होंने वन में रहकर जो अपार चरित्र किये तथा जिस तरह रावन को मारा वह कहिए हे सुखस्वरूप शंकर फिर आप उन सारी लीलाओं को कहिए जो उन्होंने राज्य सिंहासन पर बैठ कर की थी हे कृपा धाम फिर वा अद्धुत चरित्र कहिए जो श्री रामचंद्रजी ने किया वे रगुकुल शिरोमी प्रजास सहित किस प्रकार अपने धाम को गए हे प्रभु फिर आप उस तत्व को समझा कर कहिए जिसकी अनुभूती में ज्यानी मुनिगन सदा मगन रहते हैं और फिर भक्ती, ज्यान, विज्यान और वेराग्य का विभाग सहित वर्णन कीजिए इसके सिवा श्री रामचंद्रजी के और भी जो अनेक रहे से छिपे हुए भाव अत्वा चरित्र हैं उनको कहिए हे नात आपका ज्यान अत्यंत निर्मल है हे प्रभु जो बात मैंने नभी पूछी हो, हे दयालू उसे भी आप छिपा न रखिएगा वेदो ने आपको तीनों लोकों का गुरु कहा है दूसरे पामर जीव इस रहस्य को क्या जाने पार्वती जी के सहच सुंदर और छल रहित सरल प्रश्न सुनकर शिव जी के मन को बहुत अच्छे लगे श्री महादेव जी के हृदय में सारे रामचरित्र आ गए प्रेम के मारे उनका शरीर पुलकित हो गया और नेत्रों में जल भराया श्री रगुनात जी का रूप उनके हृदय में आ गया जिससे स्वयम पर्मानंद स्वरूप शिव जी ने भी अपार सुक पाया शिव जी दो घडी तक ध्यान के रस आनंद में डूबे रहे फिर उन्होंने मन को बाहर खीचा और तब वे प्रसन होकर श्री रगुनात जी का चरित्र वर्नन करने लगे जिसके बिना जाने जूट भी सत्य मालूम होता है जैसे बिना पहचाने रसी में साप का भ्रम हो जाता है और जिसके जान लेने पर जगत का उसी तरह लोप हो जाता है जैसे जागने पर स्वप्न का भ्रम जाता रहता है। मैं उनी श्री रामचंद्रजी के बाल रूप की वंदना करता हूँ, जिनका नाम जपने से सब सिधिया सहज ही प्राप्थ हो जाती है। मंदल के धाम, अमंदल के हरने वाले और श्री दश्रत जी के आंदन में खेलने वाले बाल रूप श्री रामचंद्रजी मुझ पर त्रिपा करें। त्रिपुरासुर का वद्ध करने वाले शिवजी श्री रामचंद्रजी को प्रणाम करके आनंद में भरकर अम्रित के समान वाणी बोले है गिरिराज कुमारी पार्वती, तुम धन्य हो, धन्य हो, तुम्हारे समान कोई उपकारी नहीं है, जो तुमने श्री रगुनात जी क कथा का प्रसंद पूछा है, जो कथा समस्त लोकों के लिए जगत को पवित्र करने वाली गंदाजी के समान है, तुमने जगत के कल्यार के लिए ही प्रश्न पूछे हैं, तुम श्री रगुनात जी के चरणों में प्रेम रखने वाली हो, है पार्वती, मेरे विचार में त शोक, मोह, संदे और भ्रह्म कुछ भी नहीं है। फिर भी तुमने इसलिए वही पुरानी, शंका की है कि इस प्रसंद के कहने सुनने से सब का कल्यान होगा। जिनोंने अपने कानों से भगवान की कथा नहीं सुनी, उनके कानों के छिद्र साप के बिल के समान है। जिनोंने अपने नेत्रों से संतों के दर्शन नहीं किये, उनके वे नेत्र मोर के पंखों पर दिखने वाली नकली आखों की गिंती में हैं। वे सिर कड़वी तुमभी के समान है, जो श्री हरी और गुरु के चरंतल पर नहीं जुकते। जिनोंने भगवान की भक्ती को अपने हृदय में स्थान नहीं दिया, वे प्राणी जीते हुए ही मुर्दे के समान है, जो जीब श्री रामचंद्र जी के गुणों का गान नहीं करती, वह मेंड़क की जीब के समान है। वह हृदय वज्र के समान कड़ा और निश्थुर है, जो भगवान के चरित्र सुनकर हर्षित नहीं होता। है पार्वती, श्री रामचंद्रजी की लीला सुनो, यह देवताओं का कल्यान करने वाली और दैत्यों को विशेश रूप से मोहित करने वाली है। श्री रामचंद्रजी की कथा कामधेनों के समान सेवा करने से सब सुखों को देने वाली हैं और सत्पुरुषों के समाज ही सब देवताओं के लोक हैं, ऐसा जानकर इसे कौन न सुनेगा। तीन, श्री रामचंद्रजी की कथा हाथ की सुंदर ताली है, जो संदेह रूपी पक्षियों को उड़ा देती है। फिर रामकथा कलियूग रूपी व्रिक्ष को काटने के लिए कुलहाडी है। हे गिरिराज कुमारी, तुम इसे आदर पूर्वक सुनो। वेदो ने श्री रामचंद्रजी के सुंदर नाम, गुण, चरित्र, जन्म और कर्म सभी अंगिनत कहीं है। जिस प्रकार भगवान श्री रामचंद्रजी अनन्थ है, उसी तरह उनकी कथा, कीर्थी और गुण भी अनन्थ है। दो, तो भी तुम्हारी अत्यन प्रीती देखकर, जैसा कुछ मैंने सुना है, और जैसी मेरी बुद्धी है, उसी के अनुसार मैं कहूंगा। है पार्वती, तुम्हारा प्रश्न स्वाभाविक ही सुंदर, सुखदायक और संत सम्मत है, और मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा है। तीन, परंतु है पार्वती, एक बात मुझे अच्छी नहीं लगी, यद्यपीवा तुमने मोह के वश होकर ही कही है। तुमने जो यह कहा कि वे राम कोई और है, जिने वेद गाते और मुनिजन जिनका ध्यान धरते हैं। जो मोह रूपी पिशाच के द्वारा ग्रस्थ है, पाखन्दी है, भगवान के चरणों से विमुख है और जो जूट सच कुछ भी नहीं जानते, ऐसे अधम मनुष्य ही इस तरह कहते सुमते हैं। चार, जो अज्ञानी, मूर्ख, अंधे और भाग्यहीन है, और जिनके मन रूपी दर्पन पर विशय रूपी काई जमी हुई है, जो व्यभीचारी, छली और बड़े कुटिल है, और जिनोंने कभी स्वपन में भी संध समाज के दर्शन नहीं किये, और जिने अपने लाभ वे बेचारे श्री रामचंद्रजी का रूप कैसे देखें। जो भूत के वश हो गए हैं और जो नशे में चूर हैं, ऐसे लोग विचार कर वचन नहीं बोलते, जिनोंने महामोह रूपी मदिरा पी रखी है, उनके कहने पर कान नहीं देना चाहिए। अपने हृदय में ऐसा विचार कर संदे छोड़ दो और श्री रामचंद्रजी के चरणों को भजो। है पार्वती, भ्रम रूपी अंधकार के नाश करने के लिए सूर्य की किरणों के समान मेरे वचनों को सुनों। पांच, सगुण और निर्गुण में कुछ भी भेद नहीं है, मुनी, कुरान, पंदित और वेद सभी ऐसा कहते हैं। जो निर्गुण, अरूप, निराकार, अलख, अव्यक्त और अजन्मा है, वही भक्तों के प्रेमवष सगुण हो जाता है। जो निर्गुण है, वही सगुण कैसे हैं? जैसे जल और ओले में भेद नहीं। दोनों जल ही हैं, ऐसे ही निर्गुण और सगुण एक ही है जिसका नाम भ्रम रूपी अन्दकार के मिताने के लिए सूर्य है, उसके लिए मोह का प्रसंग भी कैसे कहा जा सकता है दो श्री रामचंद्रजी सच्चिदानन दवरूप सूर्य है वहां मोह रूपी रात्री का लवलेश भी नहीं है वे स्वभाव से ही प्रकाश रूप और शडैश्वर्य युक्त भगवान है वहां तो विज्ञान रूपी प्रातहकाल भी नहीं होता अज्ञान रूपी रात्री हो तब तो विज्ञान रूपी प्रातहकाल हो भगवान तो नित्य ज्ञान स्वरूप है 3. हर्ष, शोक, ज्ञान, अज्ञान, अहन्ता और अभिमान ये सब जीव के धर्म है श्री रामचंद्रजी तो व्यापक ब्रहमा, पर्मानंद स्वरूप, परातपर प्रभु और पुरान पुरुष है इस बात को सारा जगत जानता है 4. जो पुरान, पुरुष, प्रसिद्ध है, प्रकाश के भंदार है, सब रूपों में प्रकट है, जीव, माया और जगत सब के स्वामी है वे ही रगुकुल मनिश्री रामचंद्रजी मेरे स्वामी है, ऐसा कहकर शिवजी ने उनको मस्तक नवाया 6. अज्यानी मनुष्य अपने भ्रम को तो समझते नहीं और वे मूर्ख प्रभु श्री रामचंद्रजी पर उसका आरोप करते हैं जैसे आकाश में बादलों का परदा देखकर कुविचारी, अज्यानी लोग कहते हैं कि बादलों ने सूर्य को ढख लिया जो मनुष्य आख में अंगुली लगा कर देखता है, उसके लिए तो दो चंद्रमा प्रकट प्रत्यक्ष है है पार्वती श्री रामचंद्रजी के विशय में इस प्रकार मो की कलपना करना वैसा ही है, जैसा आकाश में अंधकार, दुए और धूल का सोहना, दिखना आकाश जैसे निर्मल और निरलेप है, उसको कोई मलिंग या स्पर्ष नहीं कर सकता, इसी प्रकार भगवान श्री रामचंद्रजी नित्य निर्मल और निरलेप है दो, विशय, इंद्रिया, इंद्रियों के देवता और जीवात्मा ये सब एक की सहायता से एक चेतन होते हैं अर्थात विश्यों का प्रकाश इंद्रियों से, इंद्रियों का इंद्रियों के देवताओं से और इंद्रिय देवताओं का चेतन जीवात्मा से प्रकाश होता है. इन सब का जो परम प्रकाशक है अर्थात जिससे इन सब का प्रकाश होता है वही अनादी ब्रहमा अयोध्या नरे श्री रामचंद्रजी है तीन यह जगत प्रकाश है और श्री रामचंद्रजी इसके प्रकाशक है वे माया के स्वामी और ज्ञान तथा गुणों के धाम हैं, जिनकी सत्ता से मो की सहायता पाकर जड माया भी सत्य सी भासित होती है. 4. जैसे सीप में चांदी की और सूर्य की किरणों में पानी की बिना हुए भी प्रतीती होती है. यद्यपी यह प्रतीती तीनों कालों में जूट है, तथा पी इस ध्रम को कोई हटा नहीं सकता साथ किसी तरह यह संसार भगवान के आशृत रहता है यद्यपी यह असत्य है, तो भी दोख तो देता ही है जिस तरह स्वप्न में कोई सिर काट ले तो बिना जागे वह दोख दूर नहीं होता है पार्वती जिनकी कृपा से इस प्रकार का भ्रम मिच जाता है वही कृपालू श्री रगुनाद जी है जिनका आदी और अंत किसी ने नहीं जान पाया वेदो ने अपनी बुद्धी से अनुमान करके इस प्रकार नीचे लिखे अनुसार गाया है दो वह ब्रहमा बिना ही पैर के चलता है बिना ही कान के सुनता है बिना ही हाथ के नाना प्रकार के काम करता है 13. वह बिना ही शरीर वचा के स्पर्ष करता है बिना ही आखों के देखता है और बिना ही नाक के सब गंदों को ग्रहन करता है, सुंगता है उस ब्राह्मा की करनी सभी प्रतार से ऐसी अलौकिक है कि जिसकी महिमा कही नहीं जा सकती 4. जिसका वेद और पंडित इस प्रकार वर्णन करते हैं और मुनी जिसका ध्यान धरते हैं, वही दशरत नंदन भक्तों के हितकारी अयोध्या के स्वामी भगवान श्री रामचंद्र जी है 8. है पार्वती, जिनके नाम के बल से काशी में मरते हुए प्राणी को देख कर मैं उसे राम मंत्र देकर शोक्रहित कर देता हूँ, मुक्त कर देता हूँ, वही मेरे प्रभू रगुश्रेश्ट श्री रामचंद्र जी जडचेतन के स्वामी और सबके हृदय के भीतर की जान जाते हैं, फिर जो मनुश्य आदर पूर्वक उनका स्मरण करते हैं, वे तो संसार रुपी दुस्तर समुद्र को गाय के खुर से बने हुए गड़े के समान अर्थात बिना किसी परिश्रम के पार कर जाते हैं, दो, है पार्वती, वही परमात्मा श्री रामचंद्र जी है उनमें भ्रम, देखने में आता, है, तुम्हारा ऐसा कहना अत्यन्थी अनुचित है, इस प्रकार का संदेह मन में लाते ही मनुश्य के ज्ञान, वैराग्य आदी सारे सद्गुण नश्ठ हो जाते हैं तीन, शिवजी के भ्रमनाशक वचनों को सुनकर पार्वती जी के सब कुतरकों की रचना मिट गई, श्री रगुनात्जी के चरणों में उनका प्रेम और विश्वास हो गया और कठिन असंभावना, जिसका होना संभव नहीं, ऐसी मिथ्या कल्पना जाती रही चार, बार बार स्वामी, शिवजी के चरण कमनों को पकड़ कर और अपने कमल के समान हाथों को जोड़ कर पार्वती जी मानों प्रेमरस में सानकर सुन्दर वचन बोली नौ, आपकी चंद्रमा की किरणों के समान शीतल वानी सुनकर मेरा अज्ञान रूपी शरद्रितु, क्वार की धूप का भारी ताप मिद गया हे क्रिपालू, आपने मेरा सब संदे हर लिया, अब श्री रामचंद्रजी का यथार्थ स्वरूप मेरी समझ में आ गया हे नात, आपकी क्रिपा से अब मेरा विशाद जाता रहा और आपके चरणों के अनुग्रा से मैं सुखी हो गई यद्यपी मैं स्त्री होने के कारण स्वभाव से ही मूर्ग और ज्यान हीन हूँ, तो भी अब आप मुझे अपनी दासी जान कर दो, हे प्रभू, यदि आप मुझे पर प्रसन्न है, तो जो बात मैंने पहले आप से पूछी थी, वही कहिए यह सत्य है कि श्री रामचंद्रजी ब्राहमा है, चिन्मय ज्यानस्वरूप है, अविनाशी है, सबसे रहित और सबके हृदय रूपी नगरी में निवास करने वाले है तीन, फिर है नात, उन्होंने मनुष्य का शरीर किस कारण से धारण किया, है धर्म की ध्वजा धारण करने वाले प्रभो, यह मुझे समझा कर कहिए पारवती के अत्यंत नम्रवचन सुनकर और श्री रामचंद्रजी की कथा में उनका विशुद प्रेम देखकर चार, तब कामदेव के शत्रू, स्वाभाविक ही सुजान, त्रिपा निधान शिवजी मन में बहुत ही हर्शित हुए और बहुत प्रकार से पारवती की बढ़ाई करके फिर बोले बीस का